सोलल में 26 स्टंबर को 27 साइं संद्य का आयोजन किया जाएगा ये जांकाई पंजाबी वहासावा के अध्यक्ष बिजेपुरी ने प्रेस बाता के दोरान थी उन्होंने बताया कि उनकी संद्या दोरा साइं संद्य का आयोजन तीसी वार करवाया जा रहा है ये संद्या सोलल के इतिहासिक ठोडो मैदान में आयोजन की जाएगी मैदान में लगने वाला पंडाल आकर्शन का के इंदर रहेगा जिसमें देश के सूपर्शित बजिन गायक सभी को अपनी गीतों से मंतर मुगत करेंगे सोलल में 26 स्टमबर को विसार साइन संद्या का आयोजन किया जाएगा ये जानकारी पंजाबी महसाबा के अध्यक्ष भीजेपुरी ने प्रसबारता के दोरान दी उन्होंने बताया कि उनकी संद्या दोरा साइन संद्या का आयोजन तीसरी वार करवाया जा रहा है ये संद्या स्टोलन के इतिहासिक ठोड़ो मैदान में आयोजित की जाएगी मैदान में लगने वाला पंडाल आकशन का केंदर रहेगा जिसमें देश के शूपरसिद बजन गायक सभी को अपने गीतों से मंतर मुगत करेंगे उन्होंने सोलन की जंतर से अन्रोध किया है कि बे जाएदा से जाएदा संखे में मैदान में पहुंचकर बगवान साई का आश्रिवाद ले और अपना जीवन सफल बनाए पंजाबी महसावा की अध्यक्ष बिजेपुरी ने बताया कि साई संद्य में बजन गायक पुनीत खुराना साई बजनों का गुंगान करेंगे उन्होंने कहा कि आज का युबा पास्चाते संस्कृति की और जैदा अकर्शित हो रहा है और बे अपने पत से पूरी तरह से बटक चुका है इसलिए उन्हें उचित मार्ग दिखाने के लिए और पत वरस्ट हुई युवाओं को सही मार्ग पर लाने के लिए इस साई संद्य का आयोजन किया जा रहा है जिसमें सोलन के सभी युवा बर्चड कर बाग लेते हैं और अपनी सुनहरी बविश्यों की कामना करते हैं पुरीत खुराना जी रहेंगे और उसके बाद आम जनता जितनी भी जनता वहाँ पर होगी उनके लिए बढ़नारे का भी आजोजन किया गया है यह हमारी तीसरी साही संद्या है इस साही संद्या का एक उदेश्या यह है कि भक्ती करस जो कि आजकल लोग डांस अधर बॉर्डर चीजों के अधर भागे हुए हैं उनका जो द्यान हटा के एक भग्वान की तरफ द्यान हटा लगा जाए ताकि जितने भी यूथ लोग हैं वो नशे से मुक्त हों और अच्छे कामों में लगें क्योंकि जो साइन है साइन सभी को यह मैसेज देते हैं कि you should do the best in the world जो की सभी मानुश के लिए मनुश्या के लिए जरूरी है वो अच्छे काम करें अच्छे काम के लिए आगे बढ़ें और वही हो देश्या हमारा मैसेज देना है साइन संद्या की दोरा और इसके अलावा पंजाबी मासाभा के सभी सदस्या बढ़ चड़ कर सोशल कारियों में आगे करते रहें, काम करते रहें पीछे दो सालों से तीन सालों से हमने लगतार अच्छे काम कियें जिसमें ट्री प्लानटेशन, ब्लड डोनेशन कैम और इसके लावा कई डोनेशन हमने उन बच्चों को लोगों को दी है जो की जुरूरत मंद है और यह जितना भी पैसे कत्रित होते हैं हम सोशल सर्विस के अंदर लगाते हैं और हम चाहेंगे कि आने वाला समय जो हुआ वो एक अच्छा समय होगा और हम जितना पैसा उपलब्द कर पाएं और अच्छे कारियों के लिए उसका योजन किया जाएगा वक्तों चलक्छों डिसिप्रीक आया मिलते हैं ब्रीक के बाद